दोस्तों नमस्कार, आज 27 मई है और इंडियन एक्सप्रेस में जो भी न्यूज़ आर्टिकल्स हमारे बीपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और जो पहला न्यूज़ हम देखने जा रहे हैं वो है कि अभी हाल में जो कमेटी होती है अपॉइंटमेंट्स कमेटी, जो कि पीएम जिसको हेड करते हैं, उसके उस कमेटी के मीटिंग के बाद जो हमारे आर्मी चीफ हैं जनरल मनोज पांडे, उनका टेन्योर जो है वो एक्सटेंड कर दिया गया एक महीने। ठीक है, जो मनोज पांडे हैं वो अभी 31 मई को वो रिटायर करने वाले थे, तो उससे पहले सरकार ने इनका एक्सटेंशन दे दिया इनको एक महीने का। ठीक है, तो यानी अब ये बात हो गई कि जो नए आर्मी चीफ होंगे उनको चुनने की जो प्रक्रिया है वो नई सरकार के गठन के बाद की जाएगी। ठीक है, तो मनोज पांडे को एक्सटेंशन मिला एक महीने का। अब थोड़ा इसके बैकग्राउंड की बात करें अगर, तो आर्मी चीफ का जो अपॉइंटमेंट होता है उसके अगर रिटायरमेंट की बात करें तो उसमें यह है कि अगर अपॉइंटमेंट के तीन साल के अंदर, ठीक है, और या बासठ एज, दो कंडीशन होते हैं, या तो अपॉइंटमेंट का उन्होंने तीन साल पूरा कर लिया हो या वो सिक्सटी टू ईयर्स के हो चुके हों, तो ये दोनों कंडीशन में जो पहले हो उसके हिसाब से इनकी रिटायरमेंट हो जाती है। और अगर मनोज पांडे की बात करें तो उन्होंने अभी अपने पूरे कर लिए थे। ठीक है, तो तो अब एक एक महीने के एक्सटेंशन के बाद अब इनकी रिटायरमेंट हो जाएगी तीस जून की। और इनसे क्या हुआ है कि इसके जो दो इनके नीचे मतलब थे, जो इनके दो जूनियर थे, एक तो थे vice army chief lieutenant general Upendra Dwivedi, जो कि अभी जम्मू कश्मीर राइफल्स के हैं, और जो हमारा साउथ कमान है उनके जो हेड हैं अजय कुमार सिंह, ये दो थे जो कि कंटेंडर थे आर्मी चीफ बनने के। तो अब चूंकि इनका एक्सटेंशन मिल गया है इनको, मनोज पांडे को, तो उनका कैंडिडेचर भी अभी अब एक तरह से डिले हो रहा है। और कंडीशन यहाँ पे ये है कि दोनों लोग जो हैं, जो इनके बाद बनने के उम्मीदवार थे, उपेंद्र द्विवेदी और अजय कुमार सिंह, वो दोनों भी रिटायर करने वाले थे तीस जून को। तो अब देखना होगा कि सरकार क्या फैसले लेती है, ठीक है, और किनको बनाती है अपना नया आर्मी चीफ। और इसके थोड़े इतिहास की बात करें, जो इस तरह से एक्सटेंशन की बात करें तो पिछला इंसिडेंट हुआ था जब इंदिरा गांधी की सरकार में अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर में एक्सटेंशन मिला था, और जो हमारे सेना प्रमुख थे जनरल जी जी वेबूर, उनका कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया था। ठीक है, और इससे पीछे की बात करें अगर तो 1971 में जो हमारे सैम मानेकशॉ थे, उनको जो हम जीत दिलाई थी उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ, तो उनको भी इस तरह से एक्सटेंशन मिला था। तो अब ये पिछले अगर देखें तो 50 साल के बाद पहली बार ऐसा हो रहा है जब हमारे आर्मी चीफ को एक्सटेंशन मिला है। ठीक है, इतनी बातें थी इस न्यूज़ में, आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे देखते हैं। और अभी आपको पता होगा कल आईपीएल का फाइनल था और जिसमें केकेआर ने सनराइजर्स हैदराबाद को हरा दिया है। दो चार बातें इसके भी करते चलते हैं।
तो इसमें अगर देखें आईपीएल 2024 में देख लें तो विनर तो हो गई आपको केकेआर, ठीक है, और रनर अप हो गई सनराइजर्स हैदराबाद, और सबसे ज़्यादा रन जो बनाते हैं उनको मिलता है पर्पल कैप। तो पर्पल कैप की बात करें तो ये मिला है आपको, सॉरी पर्पल कैप मिलता है सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले को, तो वो मिला है हर्षल पटेल को, ठीक है, और हर्षल पटेल ने लिए हैं 24 विकेट्स। और सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले को मिलता है ऑरेंज कैप, ठीक है, तो ऑरेंज कैप की बात करें तो ये मिला है विराट कोहली को, ठीक है, और कितने रन बनाए इन्होंने, तो ये इन्होंने बनाए सेवन फोर्टी वन, सात सौ इकतालीस रन बनाए इन्होंने। और अगर बात करें most valuable player of the season, तो वो मिला है सुनील नरेन को, ठीक है, ये के के आर के हैं। तो इतनी बातें थी हमें आईपीएल से जाननी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ये हमारे गृह मंत्री साहब का इंटरव्यू आया है, अगर आपको इंटरेस्टेड हो तो इसको देख सकते हैं, वैसे काम का इसमें कुछ है नहीं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाँ, यहाँ पे एक न्यूज़ है छोटा सा जो हमारे काम का है, उसको देखते हुए चलते हैं। अभी आपको पता होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी रिकॉर्ड दो लाख से दो लाख करोड़ से ज़्यादा का सरप्लस अभी उन्होंने सरकार को ट्रांसफ़र किया है, और ये एक अपने आप में काफ़ी अच्छा इंसिडेंट है। इससे फ़ायदा एक ये होगा कि किसी भी तरह के पॉलिसी कट्स जो करती है आरबीसी, उसके बिना भी अभी इंटरेस्ट रेट जो हैं वो कम हो जाएंगे, ठीक है। तो एक कंसर्न है जो इन्फ्लेशन का है, उसके बारे में ये कहा जा रहा है कि अगर साउथ वेस्ट जो मानसून है अगर वो अच्छा परफॉर्म करता है तो उसकी वजह से क्या होगा कि इसमें थोड़ा इन्फ्लेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा लोगों के लिए राहत की बात होगी, है ना। और जो भी ग्लोबल क्लाइमेट के जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने ये कहा है कि जो अल नीनो है वो अब न्यूट्रल की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है, न्यूट्रल की तरफ बढ़ रहा है, मतलब जो उसकी वजह से जो इतनी गर्मी और सूखे की जो बातें होती हैं वो कम होंगी, और अगले कुछ महीनों में यानी जुलाई अगस्त तक ये फिर ये ला नीना में कन्वर्ट हो जाएगा, और उससे फ़ायदा ये होगा कि खूब बारिश उसमें होती है पूरे सब कॉन्टिनेंट में, ठीक है।
तो अच्छी बारिश से फिर हमारे जो प्रोडक्शन साइकिल है और जो उससे रिलेटेड आपका इन्फ्लेशन साइकिल है उस पर भी असर पड़ने के चांसेस होते हैं। लेकिन इसमें यह कहा जा रहा है कि सरकार को अभी चांस लेने की बात नहीं करना चाहिए या फिर ये उम्मीद पे नहीं रहना चाहिए कि अच्छी बारिश होगी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। दो तीन बातें हैं जो सरकार को ध्यान रखनी है। पहली तो ये कि सरकार को ड्यूटी फ्री जो इम्पोर्ट है, जो आयात है, उसको जो भी पल्सेस पे अभी कर रही है उसको मार्च इकतीस दो हज़ार पच्चीस तक बढ़ा देना चाहिए, ठीक है। और जो वीट गेहूं पर जो 40 परसेंट की इंपोर्ट ड्यूटी है उसको भी सरकार को कम करने पर, ख़त्म करने पर विचार करना चाहिए, ठीक है। तो ये कहा जा रहा है कि जो हमारा प्रोडक्शन है और जो हमारे पीडीएस का जो रिक्वायरमेंट है उसमें जो गैप है उसको फिल करने के लिए हमें थोड़ा इंपोर्ट पे अब फोकस करने की ज़रूरत है। तो ये बातें थी इस आर्टिकल से काम के हमारे। आगे बढ़ते हैं। हाँ, एक अशोक गुलाटी सर का इंटर वो है आर्टिकल है, इसमें आपको शुरुआती में बहुत सारे डेटा डेटा है तो वो उतने हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से उतना ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आर्टिकल के एंड की तरफ इन्होंने एक बात ये रखी है कि हमारा जो, हमारी जो ट्रेड पॉलिसी है वो कैसा होना चाहिए और हमारी जो, हमारा जो एमएसपी पॉलिसी रिजीम है उससे क्या इंटरलिंक्ड होना चाहिए और क्या आगे वे फॉरवर्ड होना चाहिए, उनकी बात उन्होंने की है। पहली बात तो उन्होंने ये कही है कि एकदम से ज़ीरो इम्पोर्ट ड्यूटी की तरफ सोचने या करने के बजाय हम उसके हर पहलू पे विचार करें और फिर कुछ निर्णय लें। एक बात ये कही है। दूसरी बात इन्होंने ये कही है कि जो लैंडेड प्राइस है ना उसको एमएसपी, मतलब पल्सेस की बात अभी कही है इन्होंने कि जो लैंडेड प्राइस है वो आपको एमएसपी से नीचे नहीं होना चाहिए। और लैंडेड प्राइस की बात करें, इसको सीधे सीधे अगर समझें तो ये है कोई भी इम्पोर्ट, इम्पोर्ट क्या हुआ सामान कंज्यूमर के हाथ तक आते आते उसकी प्राइस क्या रहती है, इसी को सीधे सीधे आप समझ लें लैंडेड प्राइस के लिए। तो इन्होंने दूसरी बात ये कही है कि जो पल्सेस की बात करें अगर हम, तो उसमें लैंडेड प्राइस एमएसपी से नीचे नहीं होना चाहिए, ठीक है, दो बात कही है। और तीसरी बात इन्होंने ये कहा है कि अगर जो डोमेस्टिक प्राइसेस हैं वो एमएसपी से नीचे चली जाती हैं तो नेफेड जैसी संस्थाओं को आगे आना चाहिए और तो लोगों के बेहतर इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए उनको एक सारी खरीदारी एमएसपी पे कर लेनी चाहिए और एक अपना बफर स्टॉक तैयार कर लेना चाहिए, ठीक है। और अगर हम ऐसा नहीं कर, करते हैं या नहीं कर पाते हैं तो जो भी फार्मर या बिजनेसमैन जो एसोसिएटेड हैं पल्सेस के प्रोडक्शन से, उनके लिए एक तरह से ये सही नहीं होगा, है ना। और यही बातें उन्होंने कही है जो एडिबल ऑयल या ऑयल सीड्स के रिगार्डिंग, है ना। इसमें भी उन्होंने यही कहा है कि जो इनकी भी जो लैंडेड प्राइसेस हैं वो डोमेस्टिक एमएसपी से बिलो नहीं होना चाहिए। और कहें कि अगर ऐसा नहीं करते हैं या इसका उल्टा होता है तो जो हमारे प्रधानमंत्री साहब का जो विज़न है, जो इसके ऑयल सीड्स या ऑयल के केस में हम, एडिबल ऑयल के केस में हम जो आत्मनिर्भर बनने की जो बात कह रहे हैं या सोच रहे हैं, उसके लिए ये सही नहीं होगा। ठीक है, तो आपको पता होगा कि एडिबल ऑयल्स में मतलब आत्मनिर्भरता के लिए हमारे प्रधानमंत्री जी ने national edible oil mission oil palm N E O M O P launch किया है और उसके जो भी ऑब्जेक्टिव्स हैं वो एक तरह से बर्बाद चले जाएंगे। ठीक है, और कंक्लूजन में इन्होंने ये कहा है कि बस यही ध्यान में रखना है कि जो हम जो अपनी ट्रेड पॉलिसी जो बनाने वाले हैं या जो हम आगे उस पर हम लोग विचार करने वाले हैं, वो ऐसा होना चाहिए कि जो हमारी एमएसपी पॉलिसी है घर पे, जो डोमेस्टिक एमएसपी पॉलिसी है, उससे वो पूरी तरीके से कैलिब्रेटेड हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए, एक ये आर्टिकल है, अभी आपको ध्यान में होगा कि जो व्लादिमीर पुतिन हैं उन्होंने अपने जो दौरा किया था बीजिंग का, उसको लेकर बात की। तो इसमें ये कहा है कि पुतिन साहब की भी अपनी मजबूरियां हैं, क्योंकि यूक्रेन वॉर से के बाद से जो पहले से उन पे सैंक्शन चल रहे थे वो अब और भी ज़्यादा हो गए हैं। तो वो अपना एक जो सदाबहार दोस्त है उसको, वो दोस्ती को वो मेंटेन रखना चाहते हैं। और इसीलिए आपको ये जानकर बड़ा आश्चर्य होगा कि पिछले आपको दो दशक में, मतलब टू डिकेड्स में चालीस बार दोनों मिल चुके हैं, यानी कि शी जिनपिंग और अपने व्लादिमीर पुतिन। तो रशिया को भी पुतिन की ज़रूरत, सॉरी चाइना की ज़रूरत है और चाइना को भी रशिया की ज़रूरत है। तो पुतिन यही सोचते हैं कि जो वेस्ट की जो गोलबंदी है उसके असर को कितना मिनिमाइज किया जा सकता है, उसके लिए चाइना जैसे एलाई का पार्टनर का होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, और आप देखेंगे कि यूक्रेन वॉर के बाद से इतने ज़्यादा सैंक्शंस लगे हैं रसिया पे, लेकिन रसिया की इकोनॉमी जैसा सोचा गया था उस तरह से नहीं प्रभावित हुई है। तो इसका एक बहुत बड़ा कारण यही है कि चाइना एक तरह से उनके सपोर्ट में पूरी तरीके से है। आप एक ये डाटा देखें कि पिछले तेरह साल से चाइना उसका सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर बना हुआ है और 2023 के ग्लोबल ट्रेड की बात करें अगर रशिया की, तो 30 परसेंट उसका चाइना के साथ हुआ है। ठीक है, और इसमें एक कंसर्न ये भी है कि बहुत लोगों को लगता है कि एक ज़माने में जो धाक थी रशिया की, जब यूएसएसआर था या उसके बाद के दिनों में जब रशिया स्ट्रांग था, तो वो एक सीनियर पार्टनर था, अपर हैंड था। लेकिन आज जो रियलिटी है वो ये है कि चाइना रशिया इक्वेशन में रशिया अब एक तरह से जूनियर पार्टनर की तरह है।
है ना। अब इसमें नई दिल्ली का एंगल क्या है, तो अभी तक न्यू जो नई दिल्ली है वो वाशिंगटन के साथ अच्छा रिलेशन अपना टाई को मजबूत कर रही है और रशिया के साथ इन्होंने अपना एक बैलेंस अप्रोच रखा हुआ है और ये चल रहा है, निभ रहा है एक तरह से। लेकिन आगे के दिनों में अगर यूक्रेन वॉर और इंटेंसिफाई होता है या कुछ ऐसे डिसीजंस वहाँ पे होते हैं तो जो वेस्ट का जो जो नाराज़गी अगर रशिया के प्रति बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो भारत के लिए ये जो टाइट रोप वॉक है ये थोड़ा मुश्किल होने वाला है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। हाँ, एक ये न्यूज़ है एल वी एम थ्री के कॉमर्शियलाइजेशन को लेकर, है ना। तो हमारी जो इसरो है उसका जो कॉमर्शियल आर्म है new space India limited N S I L, उन्होंने जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं उनको एंड टू एंड मैन्युफैक्चरिंग के लिए बुलाया है। वो किसके लिए? तो एल वी एम थ्री के लिए। तो एल वी एम थ्री के लिए बात करें तो लॉन्च जो मार्क थ्री है, हमारा एक बहुत बड़ा लॉन्च व्हीकल है जिससे अभी हमने हाल में चंद्रयान टू और चंद्रयान थ्री के मिशंस को कंडक्ट करवाया था, तो उसके प्रोडक्शन के लिए उन्होंने प्राइवेट प्लेयर्स को इनवाइट किया है। और अगर एल वी एम यानी कि लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री की बात करें तो ये हमारे इसरो का बाहुबली है, है ना। और इसकी जो कैपेसिटी है वो चार टन के सैटेलाइट्स तक को वो ले जाने में सक्षम है, है। तो ये जो कॉमर्शियलाइजेशन होने की बात हो रही है तो इसमें ये कहा जा रहा है कि 14 इयर्स का कोलेब्रेशन होगा ये, ठीक है। किसी भी सिलेक्टेड प्राइवेट प्लेयर के साथ ये 14 इयर्स का कोलेब्रेशन होगा और उसके बाद चीज़ें आगे बढ़ेंगी, ठीक है। और जो इनका प्रोजेक्ट होगा जो वो इस तरह से डिज़ाइन किया जाएगा कि चार से लेकर छः L V M three rocket जो है वो हर साल बनाए जाएं, ठीक। तो अगर प्राइवेट प्लेयर की इनमें एंट्री हो जाती है तो फिर वो ग्लोबल मार्केट जो है इसका लॉन्च व्हीकल्स रिलेटेड जो भी बिजनेस का है स्पेस इंडस्ट्री का, तो उसमें जो हमारे प्लेयर्स हैं उनकी जो शेयर है वो बढ़ने की बात हो जाएगी, ठीक है। और इससे क्या होगा कि इसरो अब अगर एल वी एम थ्री को प्राइवेट प्लेयर्स के हाथों में दे देगा तो इसरो के पास जो स्पेस होगा उसकी वजह उसके बाद वो N G L V next generation launch vehicle को तैयार करने में अपनी एनर्जी को उधर वो मूव ऑन कर सकते हैं, ठीक है। और अगर करंट सिचुएशन की बात करें तो करंट सिनेरियो ऐसा है कि इस फील्ड में लॉन्च व्हीकल के फील्ड में अभी अपॉर्चुनिटी काफ़ी अच्छी है। कहने का मतलब ये है कि जो स्पेस एक्स की बात करें अभी तो केवल फाल्कन नाइन जो अभी रॉकेट है स्पेस एक्स का, वही है जो ज़्यादा अभी इसमें लॉन्च व्हीकल्स प्रोवाइड करा रहा है, जिसमें कि हैवी पेलोड्स हैं, उसको लेकर अभी केवल फाल्कन नाइन ही अच्छे से प्रोवाइड करा रहा है। क्यों कि चाइनीज़ जो लॉन्च व्हीकल्स हैं वो अपने देश के जो अपने मिशंस हैं, डिफरेंट मिशंस हैं, उनको वो कैरी कर रही हैं, ठीक है। और रशिया के जो सोयूज है उसको अभी एप्लीकेशन उसका नहीं हो रहा है क्योंकि उस पर बहुत सारे सैंक्शंस लगे हुए हैं। तो एक तरह से देखा जाए तो जो मार्केट है ये लॉन्च व्हीकल वाला हाई हैवी पेलोड्स को लॉन्च करने का, उस फील्ड में अभी अपॉर्चुनिटी अच्छी खासी है। तो अगर हमारे प्राइवेट प्लेयर्स की इसमें एंट्री होती है तो वो जो शेयर है उसमें हम अपना शेयर बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और एल वी एम थ्री की बात तो हमने कर ली, उसके अलावा अभी इसरो ने प्राइवेट प्लेयर्स को S S L V small satellite launch vehicle बनाने के लिए भी प्राइवेट प्लेयर्स को दिया हुआ है। और अभी आपको जानकर अच्छा लगेगा कि अभी हाल में पी एस एल वी जो कि प्राइवेट प्लेयर्स के द्वारा बनाया गया है वो अगस्त में अपनी फ़्लाइट लेने वाला है, ठीक है। तो ये बातें थी, आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये न्यूज़ हमारे जानने का है। ये पायल कपाड़िया हैं और इन्होंने अभी भारत का नाम ऊंचा किया है। ऐसा उन्होंने किया है कि जो अभी कांस फिल्म फेस्टिवल है उसमें इनकी जो फिल्म है जिसका कि नाम है all we imagine as light, तो उनको फिल्म कांस फिल्म फेस्टिवल का जो सेकंड हाईएस्ट अवार्ड है जिसको कि कहते हैं ग्रैंड प्रिक्स अवार्ड, वो इनको फिल्म मिला है, ठीक है। तो अगर इनकी पायल कपाड़िया की बात करें तो ये एफ टी आई आई यानी कि film and television institute of India की एलुमनाई रही हैं और इन्होंने अभी कांस फिल्म फेस्टिवल में जो सेकंड हाईएस्ट अवार्ड है पामे डियोर के बाद ग्रैंड प्रिक्स, वो इनकी film all we imagine as light के लिए इनको दिया गया है, ठीक है। और ये जो फिल्म है वो पायल कपाड़िया की पहली नैरेटिव फीचर फिल्म है। और आपको ये जानकर अच्छा लगेगा कि जब इसको मेन कंपटीशन सेक्शन में जब इसकी स्क्रीनिंग ख़त्म हुई तो लोग जो वहाँ पर थे उन्होंने आठ मिनट तक इनको स्टैंडिंग ओवेशन दिया। कितनी बड़ी बात है अपने आप में, है ना। और इसके बाद जो कपाड़िया हैं वो बड़े-बड़े डायरेक्टर्स के कैटेगरी में आ गई हैं, जैसे कि फ्रांसिस हैं, फोर्ड कपोलो हैं, यार्गोस लेंथिमोस हैं, अली अब्बास हैं, जैक्स ऑडियार्ड, और इन सब तरह के जो बड़े डायरेक्टर्स हैं उनकी लीग में ये आ गई हैं। और ये पहली भारतीय फिल्म मेकर हो गई हैं जिन्होंने की ग्रैंड प्रिक्स जीता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। एक ये न्यूज़ है यहाँ पे कि ये एक रिपोर्ट आई है जिसमें ये कहा गया है कि जो हमारे टॉप टेन जो ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं उनमें हम नौ के साथ हमारा ट्रेड डेफिसिट है। ट्रेड डेफिसिट को इस तरह से समझिए कि हमारा इनकमिंग से हमारा आउटगोइंग बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये हमारी एक तरह से इकोनॉमी के लिए भी उतनी लॉन्ग रन में उतनी अच्छी बात नहीं है। ये ऐसा नहीं कि बहुत बुरा है, लेकिन हाँ ये है कि लॉन्ग रन में हमारे लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि अगर हमारा आउटगोइंग हमारी ज़्यादा हो रही है, सॉरी इनकमिंग हमारी ज़्यादा हो रही है, मतलब ट्रेड डेफिसिट का मतलब ये हो गया कि हम जो सामान जो बाहर भेजते हैं, जो हम इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, उससे ज़्यादा हमें इंपोर्ट करना होता है, ठीक है। तो ये लॉन्ग रन में इसको आप ऐसे देखें कि ज़्यादा सामान हम खरीदेंगे बाहर से तो हमें ज़्यादा करेंसी खर्च करनी होगी। तो 2023-24 की जो ऑफिशियल डेटा है उसमें ये कहा गया है कि जो हमारे टॉप टेन ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं, चाइना हो, रसिया, सिंगापुर, कोरिया, इन सब के साथ हमारा ट्रेड डेफिसिट चल रहा है, ठीक है। और लेकिन अगर हम कहें कि हम सरप्लस में किसके साथ हैं, तो सबसे बड़ा तो सरप्लस हमारा होता है यूएस के साथ, और उसके अलावा भी कुछ देश ऐसे हैं जैसे कि आपको ब्रिटेन हो गया, बेल्जियम हो गया, इटली, फ्रांस, बांग्लादेश, ये सब ऐसी कंट्रीज हैं जिनके साथ हम सरप्लस में होते हैं, ठीक है। तो लॉन्ग रन में अगर ज़्यादा हमारा इंपोर्ट बढ़ता जाता है तो इससे हमारी करेंसी जो है उसका डिप्रिसिएशन होता है और इसकी वजह से जो हमारा इंपोर्ट है वो महंगा होता चला जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। और ये अभी हाल में होने वाला है कि मैक्रो जाने वाले हैं जर्मनी के टूर पे, और ऐसा पहली बार हो रहा है, मतलब 24 सालों में पहली बार कि कोई फ्रेंच प्रेसिडेंट जा रहा है बर्लिन। और ये सब जो चीज़ें हैं ना वो इसके बैकग्राउंड में ये चल रहा है कि अब लोगों को लग रहा है, खास करके यूरोप को और यूरोपियन यूनियन के कंट्रीज़ को, कि हो सकता है बहुत ज़्यादा चांसेस इसके हैं कि जो वहाँ पे इलेक्शंस हैं यूएस में, उसमें आपको डोनाल्ड ट्रंप की वापसी हो जाए। तो उनकी जो पॉलिसी है वो उनको थोड़ा ये लोग ज़्यादा रेडिकल मानते हैं, तो उससे यूरोप की और कंट्रीज़ पे क्या असर होगा और यूरोपियन यूनियन का अगला पाँच साल का क्या एजेंडा होना चाहिए, उसको डिटेल से डिस्कस करने के लिए ये मीटिंग इन दोनों की हो रही है, ठीक है। अभी हमने कांस फिल्म फेस्टिवल की बात की जिसमें कि जो सेकंड हाईएस्ट अवार्ड है ग्रैंड प्रिक्स, वो हमारी पायल कपाड़िया को मिला है। तो उसका जो टॉप का अवार्ड है जो कि कहते हैं पामे डी ओर, वो मिला है अनोरा को, ठीक है। और उसके जो डायरेक्टर हैं वो हैं सीन बेकर। चलिए आगे देखते हैं। हाँ, अभी आपने देखा होगा कि अडानी पोर्ट जो है वो सेंसेक्स में उनकी एंट्री हो गई है। तो इसमें जो जो हमारा स्टॉक मार्केट है वो कैसे काम करता है, थोड़ी बहुत उसके बारे में जानते हैं। दो चार चीज़ें हैं जो हमारे जानने के लिए है कि सेंसेक्स क्या है, बीएसई इंडेक्स क्या है, ठीक है। तो अब बात करें सेंसेक्स की, तो जो तीस मतलब थर्टी जो अच्छे परफॉर्म करने वाली जो हमारी कंपनीज तो जो थर्टी लार्जेस्ट मोस्ट लिक्विड और फाइनेंशियली साउंड कंपनीज हैं उनको इसमें लिस्ट किया जाता है और इनका ओवरऑल क्या परफॉर्मेंस है वो एक तरह से हमारे इंडस्ट्री का, हमारी इकोनॉमी का बैरोमीटर होता है वो, ठीक है। तो उसमें तीस कंपनियां होती हैं, मतलब आपको सेंसेक्स में तीस स्टॉक्स होते हैं और उसी तरह से निफ्टी की बात करें तो उसमें पचास स्टॉक होते हैं, ठीक है। और सेंसेक्स जो है वो लॉन्च हुआ था आपको 1986 में। और अगर सेंसेक्स की बात करें उसमें कौन-कौन सी कंपनीज होती हैं, तो कुछ कंपनी जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज है, आईसीआईसीआई बैंक है, आईटीसी लिमिटेड है, ये सारी उन सेंसेक्स की उन जो थर्टी स्टॉक्स को जो पिक किया जाता है उसमें आती हैं। अब उसी तरह से निफ्टी की बात करें, ठीक है, अच्छा उसका जो शेयर है, कैपिटलाइजेशन है, जो कि सेंसेक्स में सूचीबद्ध कंपनियां हैं तीस, उसका है लगभग 419 के करीब लाख करोड़ है, ठीक। ये हमारा था सेंसेक्स की बात। अब हम अगर निफ्टी की बात करें तो निफ्टी में जैसे वहाँ पे थर्टी कंपनीज होती हैं तो यहाँ पे निफ्टी में फिफ्टी कंपनीज होती हैं, ठीक है। और इसकी जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी 1995 में। और इसके मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो वो है लगभग 416 लाख करोड़ के आसपास। इतनी बातें थी हमें जानने के लिए। अब कैसे उसको सेंसेक्स में लिस्ट किया जाता है, क्या क्राइटेरिया है, ये सारी बातें हमें जानने की नहीं है, ठीक है। चलिए, एक ये छोटा सा न्यूज आपने देखा होगा, ध्यान में आ गया था, ये पर्स, और इस पर्स पे वाटरमेलन बना हुआ है। ये सिंबोलिज्म है, ऐसा नहीं है कि केवल ये जो वाटरमेलन है, जो तरबूज है, वो आपको केवल गर्मी और लू से भी बचाता है। ये एक तरह से सिंबल है फ़लस्तीन के प्रति अपनी सॉलिडेरिटी दिखाने का, ठीक है। चलिए, इतनी बातें थी इसके लिए, आगे देखते हैं। हाँ, ये थोड़ा सा न्यूज़ हमारे लिए जानने का है। जो हमारे मिनिस्टर हैं अर्थ साइंसेस के किरण रिजिजू, उन्होंने अभी इनॉग्रेट किया है 46 एडिशन अंटार्कटिक ट्रीटी कंसल्टेटिव मीटिंग की, जो कि हो रही है कोच्चि केरला में, ठीक है। और ये जो मीटिंग है वो मई 30 तक होने वाली है और इसको अटेंड किया जाएगा। जो ये जो अंटार्कटिक ट्रीटी है, इसके टोटल 56 मेंबर स्टेट हैं, वो सारे मेंबर स्टेट इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और जो अंटार्कटिका है उस पर जो साइंटिफिक रिसर्च कंडक्ट किए जाते हैं उसको लेकर ये एक तरह से पीसफुल को एग्जिस्टेंस के लिए बातें यहाँ पे होती हैं। अब हम थोड़ी बहुत अंटार्कटिका ट्रीटी की बात करें तो अंटार्कटिका की टेरिटरी को ढूंढने की जो रेस है वो उसकी शुरुआत ब्रिटिश, अमेरिकन्स और रशियन शिप्स के द्वारा हुई एटीन ट्वेंटीज़ में, ठीक है। लेकिन इसको अगर फाइनल इस रेस में जीता कौन, तो इसकी टेरिटरी को एक तरह से ढूंढने का जो रेस था जिसमें कि जीते कौन, तो वो जीते नॉर्वे के रॉल्ड एमंडसन, ठीक है। उसके बाद अब बातें शुरू हो गई। अब जो 50 का दशक आया तो उसमें Argentina, Australia, Chile, France, New Zealand, ये सारी कंट्रीज जो हैं वो अंटार्कटिका पे अपना अपना क्लेम देने लगी, ठीक है। लेकिन अब तक जो है रसिया और यूएसएसआर, सॉरी यूएसएसआर और यूएस, ये और जो बड़ी बड़ी कंट्रीज़ हैं, इन्होंने अपना क्लेम अभी तक इस पर डाला नहीं था, ठीक है। तो उनकी जो क्लेम्ड टेरिटरी थी वो आपस में ओवरलैप हो रही थी, जिससे फिर कि कन्फ्लिक्ट बढ़ने लगा। तो इसको अब थोड़ा पेसिफाई करने के लिए 1956 में हमारे जो इंडिया की तरफ से यूएन को रिक्वेस्ट किया गया इसके आपको अपने प्रोविजनल एजेंडा में इसको रखने के लिए, लेकिन फिर बाद में कुछ कंट्रीज इसके विरोध में आ गई तो बातें आगे नहीं बढ़ पाई, ठीक है। लेकिन इसमें जो मेजर ब्रेक थ्रू आया वो आया 1957-58 में, ठीक है, इंटरनेशनल जियोफिजिकल ईयर, जिसमें कि 12 कंट्रीज़ थी, यहाँ पे नाम आप देख रहे होंगे। उन्होंने ये कहा कि बहुत हमने आपस में कन्फ्लिक्ट कर लिया, लेकिन अब हमें एक कॉमन एजेंडा की तरफ आगे बढ़ना है और हम जो साइंटिफिक रिसर्च है वो आपस में वहाँ पे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग में वहाँ कैरी करेंगे और कोई भी टेरिटोरियल क्लेम वाली बातें अभी नहीं करेंगे। तो एक तरह से जो वहाँ पे कन्फ्लिक्ट चल रहा था टेरिटोरियल क्लेम का, वो ठंडे बस्ते में चला गया और जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है खास करके साइंटिफिक रिसर्च के लिए, वो उसमें आगे चीज़ें बढ़ने लगी, ठीक है। तो फिर आया पीरियड 1958 और 59 का, जबकि वाशिंगटन में ये सारी कंट्रीज़ को एक ट्रीटी की तरफ बढ़ बढ़ाने के लिए सारे कंट्रीज़ को वहाँ पे बुलाया गया था और वहाँ पर ये कहा गया था कि हम ये इस रास्ते में आगे बढ़ें कि अंटार्कटिका में केवल साइंटिफिक रिसर्च के लिए हम आपस में एक दूसरे के साथ आएँ, ठीक है। तो जो वाशिंगटन कॉन्फ्रेंस था वो आपको अक्टूबर 15 से लेकर दिसंबर 1 1959 तक चला और जिसमें कि एक अंटार्कटिका ट्रीटी शकल पे आई और उसमें 12 टोटल मेंबर हुए। और ट्रीटी कब से इफेक्टिव हुई तो 1961 से। और इस ट्रीटी में ये कहा गया कि वहाँ पर किसी भी तरह का कोई नए टेरिटोरियल क्लेम नहीं करेंगे, कोई भी तरह की मिलिटराइजेशन नहीं होगी, कोई न्यूक्लियर टेस्टिंग नहीं होगी और केवल और केवल साइंटिफिक रिसर्च होगा। और आज की डेट में 56 कंट्रीज इसके पार्ट हैं, यानी अंटार्कटिका ट्रीटी के जो मेंबर हैं वो 56 हैं, जिसमें से कि जो 29 हैं, जिसमें 12 सिग्नेटरीज भी हैं जो इसके ओरिजिनल सिग्नेटरीज हैं, जो कि ये पहली पहला जिन्होंने इस ट्रीटी को फॉर्मलाइज किया था, तो उनको एक अलग ग्रुप बना दिया गया है, वो कहलाते हैं कंसल्टेटिव पार्टीज़। और इंडिया भी इस कंसल्टेटिव पार्टी में है। और हमने कब ज्वाइन किया इस ट्रीटी को? 1983 में।
ठीक है, अब इसमें ये जानने की बात है कि हमने अपने रिसर्च स्टेशन कौन-कौन से बना रखे हैं। हमारे तीन रिसर्च स्टेशन थे अंटार्कटिका में, मैत्री, दक्षिण गंगोत्री और भारती। तो अगर आज की डेट की बात करें तो ये जो हमारा दक्षिण गंगोत्री है जो कि 1983 में हुआ था, वो अब बर्फ़ में डूब जाने की वजह से इसको बंद कर दिया गया है। तो अभी फंक्शनल हमारे मैत्री है और भारती है। तो अभी सरकार जो है मैत्री का मैत्री टू, मैत्री टू बनाने की बात कर रही है और जल्दी उसको फॉर्मलाइज कर दिया जाएगा और कुछ सालों में ये बनकर तैयार हो जाएगा। तो हमारे टोटल फिर तीन जो स्टेशन है वो काम करना शुरू कर देंगे। ठीक है, तो जो मैत्री है वो एक काफ़ी बड़े साइज का है, एक विलेज टाइप का है, और जो भारती है वो एक तरह से उसको अगर आप देखें तो एक फुल्ली फैसिलिटी वाला होटल है जिसमें कि लग्जरी होटल की सभी सुविधाएं हैं, लेकिन कोई भी वहाँ पे स्टाफ जैसा बहुत ज़्यादा डिप्लॉयमेंट नहीं है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। ये हमने बात कर ली आईपीएल की। तो आज के डिस्कशन में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।